नमस्कार दोस्तों, सुपर स्टार क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में भारत के प्रमुख बंदरगाहों को कवर करेंगे। पहले हम ये जान लेते हैं कि बंदरगाह port किसे कहते हैं, बंदरगाह या port किसे कहते हैं। तो दोस्तों, बंदरगाह उस स्थान पर होते हैं जहां पर समुद्र की तटरेखा टेढ़ी मेढ़ी या कटी फटी होती है, जिससे समुद्र की लहरें जलयानों से सीधे नहीं टकरा पाती हैं। बंदरगाह ऐसे स्थानों पर जहां पर मोस्टली जल शांत होता है, उन स्थानों पर बनाए जाते हैं या विकसित किए जाते हैं। आओ जान लेते हैं कि भारत की कुल समुद्र तटीय सीमा 7516 किलोमीटर है। तो प्रश्न पूछा जाता है कि भारत की समुद्र तटरेखा कितनी है, तो 7516 किलोमीटर। भारत की समुद्र तटीय सीमा नौ राज्यों तथा चार केंद्र शासित प्रदेशों से लगती है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पर है जो एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत की समुद्र तट रेखा कितने राज्यों और कितने केंद्र शासित प्रदेशों से लगती है जिसमें बंदरगाह पाए जाते हैं। तो नौ राज्य हैं और चार केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनमें बंदरगाह हैं। भारत में कुल कितने बंदरगाह हैं, तो उनकी संख्या कितनी है, तो तेरह। और साथ ही साथ कुछ छोटे बंदरगाह हैं, उनकी संख्या कितनी है, तो टोटल कितनी है, दो सौ, यानी दो सौ छोटे बंदरगाह हैं और जबकि बड़े बंदरगाह हैं। भारत में कुल कितने, तेरह बड़े और दो सौ छोटे बंदरगाह हैं। भारत के पश्चिमी तट के बंदरगाह कौन-कौन से हैं उनको जान लेते हैं। कांडला बंदरगाह जो कि गुजरात में पड़ता है, मुंबई बंदरगाह, न्हावा शेवा बंदरगाह और नेक्स्ट है मुरमुगांव बंदरगाह और न्यू मंगलोर और कोचीन बंदरगाह। ये भारत के पश्चिमी तट के कुछ बंदरगाह हैं जिनकी संख्या कितनी है, छः, और ये अरब सागर के निकट समुद्र तट के निकट लगे हुए बंदरगाह हैं। फिर इसके बाद पूर्वी तट के बंदरगाह कौन-कौन से हैं, तो तूतीकोरन, एन्नौर, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप, कोलकाता, ये पूर्वी तट के बंदरगाह हैं। और साथ-साथ पोर्ट ब्लेयर जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। तो यहाँ पर हम पश्चिमी तट के बंदरगाह पूछे जाते हैं एग्जाम में और पूर्वी तट के बंदरगाह पूछे जाते हैं। पूर्वी तट के बंदरगाह की जो विशेषताएं हैं, ये बंगाल की खाड़ी के निकट स्थित बंदरगाह हैं समुद्री तटरेखा के, जिसमें आपका तूतीकोरन, एन्नौर, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पारादीप, कोलकाता। और पश्चिमी तट के कौन-कौन से हैं, तो यहाँ पर आपको याद रखना है दोस्तों, कांडला बंदरगाह, मुंबई बंदरगाह, न्हावा शेवा बंदरगाह और मोरमुगांव और न्यू मंगलोर और कोचीन बंदरगाह। जबकि एक आपका कहाँ है, पोर्ट ब्लेयर, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। नेक्स्ट चर्चा करते हैं कि बंदरगाह कितने प्रकार के होते हैं, तो मोस्टली दो प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला टाइप है आपका प्राकृतिक बंदरगाह, यानी प्राकृतिक बंदरगाह या नेचुरल port क्या होता है, तो ये कौन-कौन से हैं, ये प्रश्न पूछा जाता है।
मुंबई और कोचीन, विशाखापट्टनम ये भारत के प्राकृतिक बंदरगाह मुख्य रूप से हैं। फिर आपका जो कृत्रिम बंदरगाह है उसमें मुख्य रूप से आपका न्हावा शेवा और चेन्नई बंदरगाह जो हैं ये कृत्रिम बंदरगाह कहे जाते हैं। और ख़ास बात क्या है कि कृत्रिम बंदरगाह क्या होता है, ये मानव निर्मित होते हैं और मतलब ऐसी व्यवस्थाएँ डेवलप की जाती हैं, अनुकूल व्यवस्थाएँ जहाँ पर जलयानों को सही ढंग से रख रखाव हो सके और चीज़ों और दूसरे देशों को आयात निर्यात के लिए चीज़ों को भेजा जा सके और लाया जा सके। अब हम थोड़ा मैप में ये जान लेते हैं कि कौन सा बंदरगाह किस स्टेट में पड़ता है। तो भारत के नौ राज्यों और चार केंद्र शासित प्रदेशों में जो हमारे बंदरगाह लगते हैं उनमें मुख्य रूप से पहले क्या आपका कांडला बंदरगाह, भारत का ये ज्वारीय बंदरगाह है जो कि गुजरात राज्य में है। कहाँ पर है? गुजरात राज्य में और कच्छ की खाड़ी के निकट स्थित है। फिर इसके बाद नेक्स्ट बात मुंबई बंदरगाह, जो कि कांडला बंदरगाह के जस्ट नीचे यानी गुजरात के नीचे मुंबई पड़ता है और ये बंदरगाह स्थित है जो भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। और साथ ही साथ मुंबई का एक सहायक बंदरगाह है जिसको बोलते हैं क्या, जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। और इसी के नीचे लगा हुआ महाराष्ट्र के पास में एक स्टेट है जिसे बोल गोवा, और गोवा में कौन सा बंदरगाह है तो मुर्म गोवा, या इसी को बोलते हैं मुरगांव। और इसके बाद हम आते हैं कर्नाटक में, तो कर्नाटक में आपको एक बंदरगाह भारत का मिलता है न्यू मंगलौर। और इसके बाद सबसे नीचे की ओर पहुंचते हैं दक्षिण दक्षिण भारत के अंतिम बिंदु की ओर, तो आपको कोचीन का बंदरगाह आपको दिखता है जो कि कहाँ पर है, केरल में। फिर हम पश्चिमी तट के बंदर, पूर्वी तट के बंदरगाहों की बात करते हैं, जिसमें आपके कन्याकुमारी के पास में तमिलनाडु के निकट तीन बंदरगाह आपको देखने को मिलते हैं। तमिलनाडु में तूतीकोरिन और चेन्नई एन्नौर बंदरगाह, और साथ ही आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम और उड़ीसा में आपका पारादीप और कोलकाता में कोलकाता बंदरगाह। तो ये कुछ मैप में इस तरीके से बंदरगाहों को दर्शाया गया, पूर्वी तट यानी बंगाल की खाड़ी के निकट और पश्चिमी तट मीन्स अरब सागर के निकट। तो ये पूर्वी और पश्चिम तट के बंदरगाह थे। और एक आपका जो पोर्ट ब्लेयर है वो कहाँ पर लगता है, तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तो ये मैपिंग के माध्यम से इनकी जानकारी लेते हुए अब नेक्स्ट बात करते हैं। अब डिटेल में हम बंदरगाह को डिस्कस करेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले एग्ज़ाम से में बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं बंदरगाहों से, और क्या-क्या प्रश्न बनते हैं इसके विषय में बड़े अच्छे से हम लोग जान लेते हैं। तो फर्स्ट आपका कौन सा बंदरगाह है, तो कांडला बंदरगाह, या इसी को कहा जाता है पंडित दीनदयाल बंदरगाह। ये एग्ज़ाम में पूछा जाता है कि पंडित दीनदयाल बंदरगाह का दूसरा नाम क्या है या इसे किस नाम से जाना जाता है, तो यहाँ पर जो आंसर होगा कांडला बंदरगाह। ये कहाँ पर स्थित है, ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है। ये कच्छ की खाड़ी कहाँ पर, गुजरात में स्थित है। कहाँ पर स्थित है दोस्तों, तो गुजरात में। अब इसी में नेक्स्ट जो प्रश्न आपका बनता है, ये भारत का एकमात्र ज्वारीय बंदरगाह। कैसा बंदरगाह है? ज्वारीय बंदरगाह है, जो उत्तर भारत की आपूर्ति प्रदान करने वाला बंदरगाह है। यानी ये उत्तर भारत को आपूर्ति प्रदान करता है, या इसी को मुक्त व्यापार क्षेत्र भी कहा जाता है। और साथ ही साथ यहाँ से क्या है, अभ्रक है, मैंगनीज है, चमड़ा, कपड़ा, कपास, नमक, सीमेंट आदि चीज़ों का निर्यात किया जाता है। किस बंदरगाह से? तो कांडला से। किन चीज़ों का व्यापार किया जाता है? तो कपड़ा, कपास, अनाज, सीमेंट का यहाँ से मुख्य रूप से निर्यात किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं, ये जो मुंबई बंदरगाह है ये अरब सागर में स्थित है। किस सागर में स्थित है? तो अरब सागर में स्थित है। और कांडला भी आपका कहाँ स्थित था? तो अरब सागर में ही स्थित था। नेक्स्ट बात, यहाँ पर जो सबसे अच्छा प्रश्न और मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम का, वो ये है कि ये भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? तो मुंबई बंदरगाह, जो कि भारत का सबसे प्राचीन और व्यस्त बंदरगाह भी कहा जाता है। तो भारत का सबसे प्राचीन और व्यस्त बंदरगाह कौन है? तो आंसर होगा आपका mumbai port। यानी कौन सा? mumbai port या मुंबई बंदरगाह। ये प्राकृतिक बंदरगाह है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह भी इसे कहा जाता है। ये एक यहाँ पर बड़ा ही इंटरेस्टेड प्रश्न बनता है कि मुंबई जो port है ये किस, यानी मुंबई किस द्वीप पर स्थित है? तो ये आपका किस द्वीप पर है? सालसेट द्वीप पर मुंबई स्थित है। बहुत बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि सालसेट द्वीप पर कौन, कौन सा बंदरगाह स्थित है? तो सालसेट द्वीप पर आपका कौन सा बंदरगाह? तो आपके जानने के लिए सालसेट द्वीप पर मुंबई बंदरगाह। यहाँ से मुख्य रूप से क्या दूसरे देशों को भेजा जाता है? तो यहाँ पर मुख्य रूप से सूती एवं ऊनी कपड़े, पेट्रोलियम, मैंगनीज, मशीन इंजीनियरिंग का सामान निर्यात किया जाता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात है सूती कपड़ों का यहाँ से व्यापार किया जाता है। पेट्रोलियम, मैंगनीज, मैंगनीज, मैंगनीज क्या मशीन इंजीनियरिंग सामान को दूसरे देशों को भेजा जाता है। ये देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है। सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न भी यही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं नेक्स्ट बंदरगाह की। तो नेक्स्ट बंदरगाह है आपका न्यावा सेवा। ये मुंबई का सहायक बंदरगाह है, या इसे किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है, इसे पंडित जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह भी कहा जाता है। न्यावा सेवा को क्या कहा जाता है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। ये भी आपका कहाँ स्थित है? तो अरब सागर में ही है। और ये मुंबई का भार कम करने के लिए एक सहायक बंदरगाह बनाया गया था, जिसे बोलते हैं न्यावा सेवा। ये आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित है और ये भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह है। प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में कि भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो आंसर होगा आपका न्यावा सेवा, या इसी को बोलते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। नेक्स्ट बात करते हैं मुरमुगांव बंदरगाह। ये कहाँ स्थित है? तो ये गोवा में अरब सागर के पास। और ये किस नदी के निकट है? तो जुआरी नदी के निकट। किस नदी के निकट? बड़ा इंपॉर्टेंट है। गोवा की जो नदी भी है जुआरी नदी, और उसी के निकट में आपका क्या है? मुरमुगांव बंदरगाह। कौन सा बंदरगाह? और जुआरी नदी क्या बनाती है? डेल्टा नहीं बनाती, एस्चुरी बनाती है, ये भी इम्पोर्टेंट है। और यहाँ से जो मोस्टली ये देश का सबसे बड़ा निर्यातकर्ता बंदरगाह, कैसा? निर्यातकर्ता बंदरगाह है। और यहाँ से लौह अयस्क निर्यात किया जाता है। क्या निर्यात किया जाता है? लौह अयस्क को निर्यात किया जाता है अन्य दूसरे देशों को। फिर नेक्स्ट बात करते हैं न्यू मंगलोर। ये न्यू मंगलोर कहाँ पर पड़ता है? तो ये कर्नाटक में पड़ता है। कहाँ पर? कर्नाटक में। और भारत के द्वारा यहाँ से क्या कॉफ़ी है, कैबा है, रेशम का निर्यात किया जाता है। और इसी के निकट यानी कर्नाटक में आप बड़ा सुना होगा, इंटरेस्टेड प्रश्न है कि कुद्रेमुख की खान पाई जाती है, जो किसकी है? लौह अयस्क की खान है। और यहाँ से लोहा निर्यात किया जाता है ईरान को। कहाँ पर? ईरान को। तो न्यू मंगलोर की कौन सी खान, यानी कर्नाटक, न्यू मंगलोर तो आपका बंदरगाह है, लेकिन कर्नाटक में कौन सी खान है? तो कुद्रेमुख की खान है। किसके लिए जानी जाती है? इंपॉर्टेंट बात है आपके लिए, लौह अयस्क के लिए। और यहाँ से लोहे का निर्यात कहाँ, मतलब कहाँ किया जाता है? तो ये इम्पोर्टेंट रहता है ईरान को। कहाँ को? ईरान को। और साथ साथ यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट जो प्रश्न है, कॉफ़ी और कैवा रेशम का निर्यात भी किया जाता है। तो आपने न्यू मंगलोर को जान लिया। अब इसके बाद जो नेक्स्ट है आपका कोचीन बंदरगाह। किसको जान लेते हैं? कोचीन बंदरगाह। तो कोचीन बंदरगाह भी आपका कैसा है? प्राकृतिक बंदरगाह। ये कैसा प्राकृतिक बंदरगाह है? कैसा है? प्राकृतिक बंदरगाह। कहाँ स्थित है? तो केरल में स्थित है। इसे अरब की रानी, पूर्व का बेसिन और पश्चिमी तट का सर्वश्रेष्ठ बंदरगाह। अगर पूछा जाए पश्चिमी तट का सर्वश्रेष्ठ बंदरगाह कौन है, तो कोचीन बंदरगाह। और मोस्टली यहाँ से मसालों का निर्यात किया जाता है। क्या किया जाता है? मसालों का निर्यात किस बंदरगाह से किया जाता है? तो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न एग्जाम का, किस बंदरगाह से मसालों का निर्यात किया जाता है? तो आपका आंसर होगा कोचीन बंदरगाह। अब जो बात करते हैं तूतीकोरन, तो तूतीकोरन बंदरगाह, इसका दूसरा नाम या इसे किस और नाम से जाना जाता है? तो चिदम्बरम बंदरगाह है। कहाँ पर? तो तमिलनाडु। और ये भारत में सबसे ज़्यादा बड़े बंदरगाह किस स्टेट में है? तो आपका आंसर होगा तमिलनाडु में। यहाँ पर तीन बंदरगाह बड़े बंदरगाह हैं, वो कौन कौन से हैं? आपका तूतीकोरन और दूसरा है आपका चेन्नई और तीसरा है आपका एन्नोर बंदरगाह। ये तीनों बंदरगाह कहाँ पड़ते हैं? तो ये आपके तीनों पड़ते हैं तमिलनाडु में। एक खास बात यहाँ पर, ये इसे बोलते हैं मत्स्यन बंदरगाह। यहाँ पर मछली, मुख्य रूप से मछली के लिए जाना जाता है, मछलियों के आयात निर्यात के लिए। ये भारत का कारपोरेट पोताशय, ये पहला कारपोरेट पोताशय भी है। तो किस बंदरगाह को कॉर्पोरेट पोताशय कहा जाता है? तो तूतीकोरन। क्या नाम है? तूतीकोरन। वो चेन्नई बंदरगाह की बात करते हैं। चेन्नई बंदरगाह कहाँ पर है? तो तमिलनाडु में। ये देश का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह है। ये वही प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा गया, देश का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो आपका आंसर होगा चेन्नई बंदरगाह। कौन सा बंदरगाह? चेन्नई बंदरगाह। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है फिर नेक्स्ट आपका बंदरगाह है एन्नौर बंदरगाह, ये तमिलनाडु में स्थित है। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो ये तमिलनाडु में स्थित है। ये देश का पूर्ण कंप्यूटराइज बंदरगाह है। कैसा है? पूर्ण रूपेण कैसा है? कंप्यूटराइज बंदरगाह है। तो याद रखना है, ये बड़ा ही प्रश्न एग्जाम में कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि देश का पूर्ण रूपेण कंप्यूटराइज बंदरगाह कौन है? तो एन्नौर बंदरगाह। कौन से बंदरगाह को जाना जाता है? तो एन्नौर बंदरगाह को। नेक्स्ट बंदरगाह port विशाखापट्टनम, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। विशाखापट्टनम ये आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में स्थित है। ये देश का सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह है। कैसा बंदरगाह है? देश का सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह है, जो देश का सबसे, और विशाखापट्टनम को क्या कहा जाता है? देश का सबसे गहरा बंदरगाह भी कहा जाता है। प्रश्न पूछा जाता है देश का सबसे गहरा बंदरगाह किसे कहा जाता है? तो आंसर होगा आपका विशाखापट्टनम। यहीं पर डॉल्फिन नोज की पहाड़ी के पीछे ये कहाँ पर स्थित है? तो डॉल्फिन नोज पहाड़ी के पीछे कौन सा बंदरगाह स्थित है? तो डॉल्फिन नोज पहाड़ी के पीछे विशाखापट्टनम बंदरगाह। कौन सा बंदरगाह? विशाखापट्टनम बंदरगाह। नेक्स्ट बात करते हैं पारादीप बंदरगाह। ये कहाँ स्थित है? तो ये उड़ीसा में। कहाँ पर? उड़ीसा में, और बंगाल की खाड़ी के पास स्थित है। महानदी के मुहाने पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? तो इस, इसके पास में कौन सी नदी है? महानदी। खनिज संपदा की दृष्टि से सर्वश्रेष्ठ बंदरगाह या सर्वाधिक संपन्न बंदरगाह कौन सा है? तो आपका आंसर होगा पारादीप बंदरगाह। तो पारादीप बंदरगाह है कहाँ पर? ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ये उड़ीसा में है और इस किस नदी के मुहाने पर है? तो महानदी के मुहाने पर। नेक्स्ट बात करते हैं पोर्ट ब्लेयर। तो आप लोग जानते होंगे कि ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। और साथ ही साथ नेक्स्ट और लास्ट प्रश्न की बात करते हैं कोलकाता बंदरगाह। तो ये हुगली नदी पश्चिमी बंगाल में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? हुगली नदी पश्चिमी बंगाल में स्थित है। इसे पूर्व का लंदन कहा जाता है और चाय और जूट के निर्यात के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है चाय और जूट के लिए कौन सा बंदरगाह प्रसिद्ध है? तो आपका कोलकाता बंदरगाह किसके लिए प्रसिद्ध है? चाय और जूट के लिए। जबकि हम लोगों ने अभी पढ़ा था कोचीन बंदरगाह, वहाँ से क्या निर्यात की जाती है? तो मोस्टली अन्य देशों को क्या चाय निर्यात की जाती है। जैसा कि <clears throat> बात करते हैं कोलकाता बंदरगाह की, ये पास में हल्दिया बंदरगाह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। चूँकि कोलकाता बंदरगाह के भार को कम करने के लिए एक बंदरगाह का निर्माण किया गया जिसे बोलते हैं हल्दिया बंदरगाह। ये कोलकाता का सहायक बंदरगाह। कैसा बंदरगाह है? सहायक बंदरगाह। बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पूछा जाता है हल्दिया बंदरगाह किसका सहायक बंदरगाह है? तो आंसर होगा कोलकाता बंदरगाह। कोलकाता बंदरगाह किस नदी के पर स्थित है, किसके पास स्थित है? तो हुगली नदी। और हुगली नदी आपकी कहाँ है? पश्चिमी बंगाल में। इसे पूर्व का लंदन भी कहा जाता है। और किसके लिए जाना जाता है? तो चाय और जूट के निर्यात के लिए। बंदरगाह से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की भी चर्चा कर लेते हैं। बड़े ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो यहाँ पर आपसे डिस्कस किए जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भारत की कुल समुद्री सीमा कितनी है? तो सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर। और भारत के समुद्र तटीय सीमा पर कितने राज्य स्थित हैं? तो आंसर होगा नौ राज्य और चार केंद्र शासित राज्य, जिसमें आपका लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार और साथ साथ दमन और दीव। तो ये मुख्य केंद्र शासित प्रदेश हैं। और साथ ही साथ बात करते हैं भारत में कुल तेरह बड़े बंदरगाह, दो सौ छोटे बंदरगाह हैं। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? बड़ा ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में कई बार पूछा गया, मुंबई। और एक और मुंबई किस द्वीप पर स्थित है? तो आपका आंसर होगा सालसेट द्वीप पर। मुंबई का सहायक बंदरगाह कौन सा है? ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया, न्हावा शेवा, या इसी को बोलते हैं पंडित Jawaharlal Nehru bandargah. ये किसके निकट स्थित है? तो एलिफेंटा गुफाओं के पास में स्थित कौन सा बंदरगाह है? तो न्हावा शेवा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, भारत का प्रथम कॉर्पोरेट पोताशय कौन सा है? तो आंसर होगा तूतीकोरिन। क्या? तूतीकोरिन, या इसी को क्या कहा जाता है? वीओ चिदम्बरनार बंदरगाह भी कहा जाता है। देश का सबसे बड़ा कंप्यूटराइज बंदरगाह कौन है? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका, एन्नौर बंदरगाह। कौन सा बंदरगाह? एन्नौर बंदरगाह। फिर नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करते हैं, देश का सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो आपका न्हावा शेवा। कौन सा? न्हावा शेवा। भारत का सबसे पुराना कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? तो आंसर होगा चेन्नई। कौन सा? चेन्नई। अच्छा प्रश्न है। फिर बात करते हैं डायमंड हार्बर और कांडला कैसे बंदरगाह हैं? तो ये ज्वारीय बंदरगाह है, इंपॉर्टेंट है। ज्वारीय बंदरगाह कौन सा? कांडला बंदरगाह को जाना जाता है, डायमंड हार्बर को। फिर नेक्स्ट बात है कोचीन शिपयार्ड भारत का सबसे बड़ा प्रांगण, बड़ा प्रांगण है। कहने का मीन्स यहाँ पर कोचीन शिपयार्ड जो है वहाँ पर जलयानों की, जलयानों का निर्माण भी किया जाता है और साथ ही साथ मरम्मत भी की जाती है। अब नेक्स्ट बात करते हैं इसी क्रम में अन्य छोटे बंदरगाहों पर ही भी एक नज़र डाल लेते हैं जो एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछे गए स्पेशल तौर पर। जैसे तमिलनाडु में कौन सा बंदरगाह है? तो ये हालांकि छोटा बंदरगाह है, इसे बोलते हैं नागापट्टनम। और आपसे बहुत बार एग्जाम में पूछा गया कराईकल बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? तो पौंडीचेरी। कहाँ पर? पौंडीचेरी। और एक बात जान लीजिए किस मतलब कहाँ पर है, तो बंगाल की खाड़ी में। फिर नेक्स्ट प्रश्न, आंध्र प्रदेश में दो बंदरगाह बहुत ही महत्वपूर्ण हैं जो एग्जाम में कई बार पूछे गए, कृष्णापट्टनम और मछलीपट्टनम कहाँ पर स्थित हैं? तो आंध्र प्रदेश में। फिर केरल के दो बहुत ही एग्जाम में पूछे गए, अलेप्पी, अलेप्पी बंदरगाह और कालीकट बंदरगाह। और ये आप लोग जानते हो कालीकट बंदरगाह पर कौन आया था? तो कालीकट बंदरगाह पर कौन आया था? तो वास्को डी गामा पहली बार इस बंदरगाह पर उतरा था अब्दुल मनीफ की सहायता से, और यहाँ पर राजा जमोरिन ने स्वागत किया था। तो केरल बंदरगाह पर कौन? कालीकट, या इसी को बोलते हैं कोझिकोड। और साथ ही साथ कौन सा बंदरगाह? अलेप्पी बंदरगाह, कई बार एग्जाम में पूछा गया। नेक्स्ट बात करते हैं भारत का कौन सा रसायन बंदरगाह है? तो आंसर होगा दाहेज। कौन सा? दाहेज बंदरगाह भारत का रसायन बंदरगाह कहा जाता है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। फिर एक आपसे बात पूछी जाती है अलंग या अलंगू, कहीं कहीं पर अलंगू या अलंग देख, लिखा हुआ मिलता है।
तो ये सिप भंजक बंदरगाह कहा जाता है। सिप भंजक मीन्स क्या है? सिप भंजक मीन्स यहाँ पर ये है कि यहाँ पर जहाज़ों को तोड़ा जाता है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर एक और ऐड हो गया है दाभोल। याद रखना ये गुजरात में नहीं, कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। दाहेज और दाभोल में थोड़ा सा अंतर है। दाहेज रसायन बंदरगाह है और दाभोल कहाँ पर है? तो महाराष्ट्र में। फिर इसके बाद आप जानते ही होंगे पोरबंदर, द्वारका बंदरगाह ये भी गुजरात में है, और मुंद्रा, मुंद्रा बंदरगाह और ओखा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। ओखा बंदरगाह कहाँ पर है? तो गुजरात में। भावनगर कहाँ पर है? तो गुजरात में। मांडवी बंदरगाह कहाँ पर है? तो गुजरात में। और आप सिंपल सी बात जानते ही होंगे, सूरत बंदरगाह तो आप बड़े अच्छे से जानते होंगे, वो भी गुजरात में है।